आज की इस वीडियो में triple c के एग्जाम के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में विंडो बंद करने के लिए शॉर्टकट की क्या होता है? हाँ, लिब्रे ऑफिस में अगर जो हमें विंडो को क्लोज करना है तो उसका शॉर्टकट की क्या होता है? इसमें पहला विकल्प है कंट्रोल प्लस क्यू, दूसरा विकल्प है कंट्रोल प्लस ओ, तीसरा विकल्प है कंट्रोल प्लस डब्ल्यू और चौथा विकल्प है कंट्रोल प्लस एक्स। ठीक है, तो देखिए अगर जो हमें, अ, विंडो को बंद करना है, लिब्रे ऑफिस के विंडो को बंद करना है, तो उसके लिए हम क्या काम करेंगे, कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का यूज़ करेंगे। हाँ, कंट्रोल प्लस डब्ल्यू, यानी इसमें जो तीसरा विकल्प होगा वो क्या है, सही है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कितने किलो बाइट में एक मेगाबाइट बनता है? कितना किलो बाइट में एक मेगाबाइट बनता है? हाँ, तो इसमें पहला ऑप्शन है 128, दूसरा दे रखा है 1024, तीसरा ऑप्शन है 256 और चौथा ऑप्शन है 512। ठीक है, तो देखिए इसमें जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ए, 1024, यानी कि 1024। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है मैक एड्रेस कितने बिट्स का होता है? मैक एड्रेस कितने बिट्स का होता है? हाँ, तो देखिए जो मैक एड्रेस होता है ये नेटवर्क से जुड़े प्रत्येक डिवाइस को सौंपी जाती है। जो मैक एड्रेस होता है ये नेटवर्क से जुड़े जितने भी डिवाइस होते हैं सभी को ये मैक एड्रेस सौंपी जाती है, मैक सौंपा जाता है। ठीक है, तो ये कितने बिट का होता है? इसमें ऑप्शन है 32 बिट, फिर दूसरा ऑप्शन है 48 बिट, तीसरा ऑप्शन है 128 बिट और चौथा ऑप्शन कह रहा है इनमें से सब सही है। हाँ, तो देखिए सब सही नहीं है, इसमें से क्या है, एक सही है, वो कितना है, 48 बिट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है स्प्रेडशीट में सेव की शॉर्टकट की क्या होती है? हाँ, स्प्रेडशीट में सेव की शॉर्टकट की क्या होती है? स्प्रेडशीट का मतलब ये हो गया, जैसे एक्सेल शीट को भी बोलते हैं स्प्रेडशीट, तो स्प्रेडशीट का मतलब ये हो गया कि ऐसा शीट जिस शीट पर कैलकुलेशन करने की क्षमता पाई जाए, जोड़ने घटाने की क्षमता पाई जाए, उस शीट को बोलते हैं स्प्रेडशीट। तो स्प्रेडशीट में अगर जो किसी भी फाइल फोल्डर या किसी भी मैटर को सेव करना है तो उसका शॉर्टकट की क्या होता है? पहला ऑप्शन है कंट्रोल प्लस एस, दूसरा है control plus shift plus S, तीसरा है शिफ्ट प्लस अल्ट प्लस एस और चौथा है नॉन इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसमें जो पहला ऑप्शन होगा कंट्रोल प्लस ये हो, ये होगा, यस होगा, वही क्या होगा, राइट आंसर होगा, यानी कंट्रोल प्लस यस। ठीक है, क्वेश्चन है बिग डाटा एनालिटिक्स की विभिन्नता क्या है? हाँ, पहला ऑप्शन है या दूसरा ऑप्शन है या तीसरा ऑप्शन है या चौथा ऑप्शन है। हाँ, तो इसमें क्या होगा, पहला होगा या दूसरा होगा या तीसरा या चौथा, क्या होगा? हाँ, इसमें क्या होगा, चौथा होगा, यानी कि उपयुक्त सभी। ठीक है, इसमें क्या है, उपयुक्त सभी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हर साल एग्जाम में, ccc के एग्जाम में हमेशा हमेशा पूछा जाता है क्वेश्चन। एच टी एम एल में एस का क्या मतलब है? एच टी एम एल में एस का क्या मतलब है? पहला ऑप्शन कह रहा है सिस्टम, दूसरा कह रहा है सिक्योर्ड, तीसरा कह रहा है स्टैटिक और चौथा कह रहा है सिंपल। तो एच टी एम एल में एस का क्या मतलब है? इसमें क्या है? सिक्योर है, ठीक है, यानी कि दूसरा ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है विंडो, विंडोज में डायलॉग बॉक्स में पिछले टैब पर जाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? यानी कि विंडोज में अगर जो मैं डायलॉग बॉक्स के पिछले टैब पर जाना है तो उसके लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? पहला ऑप्शन कह रहा है control plus shift plus tab, दूसरा ऑप्शन कह रहा है शिफ्ट प्लस टैब, तीसरा कह रहा है अल्ट प्लस टैब और चौथा कह रहा है कंट्रोल प्लस टैब, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे कि control plus shift plus tab का प्रयोग करेंगे, ठीक है, यानी कि पहला ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है डॉक्यूमेंट के नीचे, डॉक्यूमेंट के नीचे जाने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं? डॉक्यूमेंट के नीचे अगर जो हमें जाना है तो किस शॉर्टकट की का प्रयोग करेंगे? पहला ऑप्शन है कंट्रोल प्लस पेज डाउन, दूसरा ऑप्शन है कंट्रोल प्लस एंड, तीसरा ऑप्शन है एंड और चौथा है ऑल ऑफ एबव, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए क्या होगा, क्योंकि बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका कमेंट में आप लोग आंसर दीजिए क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है ईसीबी पूर्ण रूप क्या है? हाँ, ईसीबी का पूर्ण रूप क्या है? तो ईसीबी जो होता है, जब कोई भारतीय कंपनी किसी बाहरी कंपनी नॉन रेजिडेंट से लोन लेती है तो उसे हम क्या कहते हैं? ईसीबी कहते हैं। हाँ, यानी कि जब कोई भारतीय कंपनी किसी बाहरी कंपनी से नॉन रेजिडेंट से लोन लेती है तो उसे हम क्या बोलेंगे? ईसीबी बोलते हैं, ठीक है। तो ईसीबी का पूर्ण रूप क्या है? पहला ऑप्शन है एक्सटर्नल कमर्शियल हाँ ब्राउइंग्स, दूसरा है एक्स्ट्रा कमर्शियल ब्राउ, तीसरा है एक्सटर्नल कंप्यूटर ब्राउइंग्स और चौथा कह रहा है नॉन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो जो ईसीबी का पूर्ण रूप होगा वो क्या होगा? एक्सटर्नल कमर्शियल ब्राउइंग्स होगा, ठीक है, यानी कि ये इज राइट आंसर, ठीक। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से यूपीआई के पीएसपी में यस का क्या मतलब है? निम्नलिखित में से यूपीआई के पीएसपी में यस का क्या मतलब है? पहला ऑप्शन है सुरक्षित, दूसरा ऑप्शन है सीजन, तीसरा ऑप्शन है सिस्टम और चौथा ऑप्शन है सेवा, हाँ यानी कि सर्विस, ठीक है। तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? डी इज राइट आंसर, यानी कि सर्विस होगा, सेवा होगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है सीईओ, सीईओ का पूर्ण रूप क्या है? सीईओ का पूर्ण रूप क्या है? पहला ऑप्शन है मुख्य कार्यकारी अधिकारी, बी है मुख्य महंगा अधिकारी, सी है मुख्य कार्यकारी कार्यालय और डी है अपराध कार्यकारी अधिकारी। ठीक है, तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? मुख्य कार्यकारी अधिकारी होगा। ठीक है, पहला ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है पैन कार्ड का फुल फॉर्म। हाँ, पैन कार्ड का फुल फॉर्म। देखिए पैन कार्ड जो होता है इसका यूज टैक्स भरने के लिए या किसी खाता को खोलने के लिए, हाँ, इसकी आवश्यकता पड़ती है। देखिए जो पैन कार्ड होता है इस पर दस नंबर होते हैं, दस डिजिट का अंक होता है। ठीक है, तो पैन कार्ड का फुल फॉर्म क्या है? पहला ऑप्शन दे रखा है पर्सनल एरिया नेटवर्क, हाँ, दूसरा ऑप्शन दे रखा है परमानेंट अकाउंट नंबर, तीसरा ऑप्शन दे रखा है प्राइवेट अकाउंट नंबर और चौथा है बात, यानी कि ये सब सही है। ठीक है, तो देखिए इसमें जो पैन कार्ड का फुल फॉर्म होता है वो परमानेंट अकाउंट नंबर होता है। ठीक है, यानी कि दूसरा ऑप्शन क्या होगा? राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है ए एल यू और सी यू किसके पार्ट है? पहला ऑप्शन है मेमोरी के, ये बहुत इजी है, आप सब लोग जानते होंगे। दूसरा ऑप्शन है सी पी यू के, तीसरा है मॉनिटर के और चौथा है नॉन ऑफ दी, जिनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसमें जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? सीपीयू। क्या होगा? सीपीयू। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना होगा। हाँ, उमंग ऐप किससे संबंधित है? पहला ऑप्शन है डिजिटल इंडिया, दूसरा है बिजनेस, तीसरा है ई कॉमर्स और चौथा है नॉन, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। ठीक है।